हे गाइस, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल।
तो गाइस, क्या आप लेना चाहते हैं TV, fridge, washing machine, laptop या फिर मोबाइल फ़ोन आसान किस्तों पर? आपके पास ना तो पैसे हैं और ना ही क्रेडिट कार्ड है। तो गाइस मैं आपको बता दूं, आप इनमें से कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं आसान किस्तों पर अगर आपके पास आपके बैंक अकाउंट का डेबिट कार्ड है तो। गाइस मैं आपको आगे कुछ बैंकों के नाम बताऊंगा, अगर उन बैंकों में से किसी एक बैंक का आपके पास डेबिट कार्ड होगा तो आप आसान किस्तों पर कोई प्रोडक्ट खरीद सकते हैं इजी इंस्टॉलमेंट पर। काफ़ी दिनों से मेरे पास कुछ कमेंट्स ऐसे आ रहे थे जिसके अंदर मुझे पूछ रहे थे कि भाई हमें बता दीजिए हम ये कैसे पता लगाए कि हमारा डेबिट कार्ड आसान किस्तों पर प्रोडक्ट खरीदने के लिए एलिजिबल है या नहीं है। तो गाइस आज की इस वीडियो में आपको यहाँ पर मैं यही बताऊंगा कि आप कैसे पता लगा सकते हैं क्या आपका डेबिट कार्ड एलिजिबल है आसान किस्तों पर प्रोडक्ट खरीदने के लिए या नहीं है। मैं आपको यहाँ पर लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ, ठीक है, और आपको यहाँ पर यह बताऊंगा कैसे आप डेबिट कार्ड से आसान किस्तों पर प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। तो गाइस अगर आप लेना चाहते हैं कोई भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट तो आसान किस्तों पर ले सकते हैं अगर आपके पास डेबिट कार्ड होगा तो। तो वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना क्योंकि मैं आपको यहाँ पर कंप्लीट स्टेप बताऊंगा कैसे आप पता लगा सकते हैं क्या आपका डेबिट कार्ड एलिजिबल है आसान किस्तों पर प्रोडक्ट खरीदने के लिए या नहीं है। तो गाइस वीडियो में पूरा बने रहे, हो सके तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस देखते हैं कैसे लेते हैं डेबिट कार्ड पर आसान किस्तों पर कोई प्रोडक्ट। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज़ मैं आपको अभी यहाँ पर कुछ बैंकों के नाम बताने वाला हूँ। अगर उन बैंकों में से किसी भी एक बैंक के अंदर आपका सेविंग अकाउंट है और आपके पास उस बैंक का डेबिट कार्ड है, उसको आप परमानेंटली यूज़ करते हैं, तो आप केवल 10 सेकंड में पता लगा सकते हैं क्या आपका डेबिट कार्ड एलिजिबल है इजी इंस्टॉलमेंट प्रोडक्ट देने के लिए या नहीं है। तो उसके लिए आप इस वीडियो के अंदर पूरा बने रहे, वीडियो की बिल्कुल मत करना। तो गाइज़ अभी आप देख सकते हैं, अभी मैंने Flipkart ओपन कर रखा है, चाहे आप अपना जो है अमेज़ोन ओपन कर लीजिए चाहे Flipkart ओपन कर लीजिए, दोनों में से आप पता लगा सकते हैं आसान तरीके से, ठीक है। तो अभी यहाँ पर जो है स्टार्ट होने वाली है सेल, 20 जनवरी से शुरू होने वाली है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। प्लस मेंबर के लिए एक दिन पहले स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन बीस तारीख से स्टार्ट होगी ये जो सेल है अभी, बिग सेविंग डे सेल 20 तारीख से 24 जनवरी के बीच लगने वाली है। तो अभी यहाँ पर क्या है, देखिए जब भी Flipkart या फिर अमेज़ोन पर कोई सेल स्टार्ट होती है तो बैंक या फिर इनके साथ जुड़ी जो भी कंपनी है वो ऑफर देती है आपको। सबसे पहले आपको यहाँ पर बताऊंगा कौन से वो बैंक है जिसमें आपको ये ऑफर मिल रहे हैं। तो चलिए हम चलते हैं अभी फ़िलहाल सबसे नीचे बीच में टैब करना है आपको और क्रेडिट में जाना है। क्रेडिट में जाने के बाद गाइज आपको जो है पेज कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा आपके सामने। यहाँ जैसे आप इसको स्क्रॉल डाउन करते चले जाएंगे, स्क्रॉल डाउन करने के बाद गाइज नीचे आपको यहाँ पर debit card EMI का एक टैब दिखाई देगा। सिंपली आपने इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। गाइज अब आप यहाँ पर देख सकते हैं debit card EMI का ऊपर आपको यहाँ पर एक टैब दिखाई दे रहा है। यहाँ पर ये बोलिए भाई डॉक्यूमेंट्स आपको देने की जरूरत नहीं है और ना ही डाउन पेमेंट देने की जरूरत है और ना ही आपको अपने बैंक अकाउंट के अंदर बैलेंस रखने की जरूरत है। अगर आपके पास इन बैंकों का जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ, Axis bank, HDFC bank, Federal bank, Kotak Mahindra bank, ICICI bank, IDFC first bank और जेस्ट मनी। जेस्ट मनी को हटा दीजिए, ठीक है, क्योंकि वो अलग है, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है। उस जेस्ट मनी को छोड़कर सात ऐसे बैंक है इंडिया के अंदर, अगर इन बैंकों में से आपका अकाउंट किसी भी एक बैंक के अंदर है और उसका डेबिट कार्ड अगर आपके पास है तो आप केवल 10 सेकंड में पता लगा सकते हैं क्या आपका डेबिट कार्ड एलिजिबल है ईजी इंस्टॉलमेंट प्रोडक्ट खरीदने के लिए या नहीं है। तो आपको उसके लिए क्या करना होगा इस देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं S M S D C E M I two five seven five seven five, यानी अपनी एलिजिबिलिटी चेक करने के लिए आपको क्या करना है, डी सी ई एम आई आपको जो है टाइप करना है अपने मैसेज बॉक्स में जाकर और आपने इसको भेजना है सत्तावन पाँच सौ पिछहत्तर पर। तो चलिए हम अपनी एलिजिबिलिटी अभी चेक करते हैं। तो गाइज हम आ चुके हैं अपने मैसेज बॉक्स में। मैंने यहाँ पर अभी एक मैसेज किया था, आप यहाँ पर देख सकते हैं डी सी ई एम आई करके सत्तावन पाँच सौ पिछहत्तर पर जैसे मैंने इसको भेजा, ठीक है, उसके बाद मेरे पास वापस एक मैसेज आया जिसके अंदर लिखा था कॉन्ग्रेचुलेसन्स यू आर एलिजिबल, आप ईजी इंस्टॉलमेंट पर प्रोडक्ट खरीदने के लिए एलिजिबल हैं। आपको भी सेम यही मैसेज करना है। अगर आपका डेबिट कार्ड एलिजिबल होगा कोई भी प्रोडक्ट खरीदने के लिए आसान किस्तों पर, तो आपको इंस्टेंटली इस तरह का मैसेज मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर HDFC बैंक का पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर बोले भाई HDFC बैंक का जो डेबिट कार्ड है वो EMI के लिए अवेलेबल है। आप Flipkart पर उस डेबिट कार्ड को यूज़ करके कोई भी प्रोडक्ट आसान तरीके से खरीद सकते हैं। कैसे खरीदना है प्रोडक्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं, पूरी डिटेल उन्होंने यहाँ पर बता रखी है। तो गाइस एक तरीका तो ये है आपके डेबिट कार्ड पर EMI अवेलेबल है या नहीं है जानने का। दूसरा तरीका मैं आपको यहाँ बताता हूँ। दूसरा तरीका गाइस ये है कि आपको कोई प्रोडक्ट जो है चूज करना है, चाहे वो कोई प्रोडक्ट हो, उसको सिंपली आपने अपने कार्ट में डालना है, ठीक है। चलिए मैं इसको कार्ट में डाल के दिखाता हूँ। और जैसे आप इसको अपने कार्ट में डालेंगे, कार्ट में डालने के बाद गाइज आपको जाना है डायरेक्टली पेमेंट करने के लिए। चलिए मैं पहले इस ऑर्डर पर क्लिक करता हूँ। पहले इस ऑर्डर पर क्लिक करने के बाद पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा, कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू करने के बाद गाइज अगर आपके डेबिट कार्ड पर EMI अवेलेबल है, ऑफर है, तो आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं गाइज EMI का जो टैब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ना, इसमें EMI on Zest Money, get debit card EMI on HDFC bank लिखा आ रहा है ना। अगर मैं यहाँ पर आपको क्लिक करके दिखाऊं, कंटिन्यू करूं, कंटिन्यू करने के बाद गाइज नेक्स्ट जो पेज होगा उसके अंदर जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं HDFC bank debit card EMI लिखा आ रहा है ना। अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ऑटोमेटिकली आगे के जो पेज पर है वो कितने महीने के लिए आप ये प्रोडक्ट लेना चाहते हैं वो लिखा आ जाएगा। यानी अगर मैं ये प्रोडक्ट तीन महीने के लिए लूँ तो इक्यावन सौ चौंतीस रुपये मेरी EMI होगी। यानी कुल मिला के बात यह है, ये मोबाइल फ़ोन मैं अपने डेबिट कार्ड पर अट्ठारह महीने तक के लिए खरीद सकता हूँ ईजी इंस्टॉलमेंट पर, ठीक है। प्लस आपको यहाँ पर एक और फायदा होने वाला है, जब बीस तारीख से जो है सेल स्टार्ट होगी, HDFC bank card पर यहाँ पर ऑफर मिल रहा है दस परसेंट का, तो वो दस परसेंट की छुट्टी मुझे यहाँ पर मिलेगी। सिंपली मुझे कंटिन्यू करना है, ओटीपी मेरे मोबाइल नंबर पर आएगी, ओटीपी डालनी है और ये प्रोडक्ट मैं खरीद लूँगा अपने डेबिट कार्ड पर, ठीक है। अगर आप ये चाहते हैं भाई मैं अपने HDFC बैंक का जो डेबिट कार्ड है इस पर कोई प्रोडक्ट आपको खरीद कर दिखाऊँ, तो मैं अलग से कमेंट बॉक्स में बोल दीजिएगा, इस डेबिट कार्ड पर आपको मैं कोई प्रोडक्ट खरीद के भी दिखा दूंगा, ठीक है। ये अभी मैं यहाँ पर नहीं खरीदने वाला क्योंकि मुझे जरूरत नहीं है, ठीक है। इसमें तो आपको केवल दिखाने के लिए बता रहा हूँ कि भाई अगर आपके पास जो है HDFC bank, Axis bank, ठीक है, या फिर IDFC first bank, ICICI bank का डेबिट कार्ड है तो आप आसान किस्तों पर डेबिट कार्ड से भी कोई प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। तो गाइस जैसे मैंने आपको बताया सेम इसी तरीके से आप अपने डेबिट कार्ड की एलिजिबिलिटी पता लगा सकते हैं और कोई प्रोडक्ट अमेजॉन Flipkart से ईजी इंस्टॉलमेंट पर खरीद सकते हैं। ठीक है, तो गाइस ये थी वीडियो कैसे आप ईजी EMI पर डेबिट कार्ड से प्रोडक्ट खरीद सकते हैं और पता लगा सकते हैं क्या आपका डेबिट कार्ड एलिजिबल है या नहीं ईजी इंस्टॉलमेंट में प्रोडक्ट देने के लिए। तो चलिए गाइस मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। अगले बस इतना ही, वीडियो के लिए बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।